पहले जब मैं तुमसे दूद लेती थी तो वो दो दिन चल जाता था पर अब तो दो लीटर दूद मुश्किल से एक दिन ही चल पाता है भाईया अगर ऐसे ही रहा तो मैं तुमसे दूद नहीं लोगी फिर मैं गणीश दूद वाले से दूद ले लिया करूँगी सुना है उसका दूद बहुत गाड़ा होता है अरे नहीं नहीं बहन जी चिंता मत करो वो थोड़ा मौसम बदल ला ना इसलिए गाए पतला दूद बे रही है मैं कोसिस करूँगा कि अपसे आपको गाड़ा दूद ही मिले रमेश जो कि गाओं में दूद बेचने का काम करता है पर कुछ समय से रमेश की गाए कम बूदे रही है इसी कारण दूद की मात्रा कम होने की वज़ह से कुछ दिनों से रमेश ने दूद में पानी मिलाना शुरू कर दिया ताकि दूद की मात्रा पूरी कर सके पर लोग उस मिलावट को पहचान चुके थे इस कारण रमेश बहुत परिशान था रमेश भईया तुम दूद में पानी मिला रहे हो है या पानी में दूद मिला रहे हो ये बताओ मेरी पत्नी ने साफ मना कर दिया है कि तुम से दूद ना ले अब तुम ही बताओ अगर हम सबने तुम से दूद लेना बंद कर दिया तो फिर क्या गरोगे इसलिए अभी भी समझा रहा हूं कि दूद में पानी मिलाना बंद कर दो नइ नइ भीया जी मैंने दूद में कोई पानी नहीं मिला यह पता नहीं मेरी गाए आजकल दूद बहुत पतला दे रही है आपके अलावा बहुत से लोगों ने मुझे इस बात के लिए बोला है जिन्ता मत करिये, मैं इस पर पूरा ध्यान दूँगा अब ग्राहकों की परिसानी समझना तो मेरा फर्ज है ना मैं आप सबको गारा दूद ही दूँगा पर ऐसा नहीं हुआ रमेश की गाए बहुत कम दूद देने लड़ी जिस कारण वो रोजाना दूद में पानी मिला रहा था इसलिए अब गाउं में उससे सबने दूद लेना बंद कर दिया था ऐसे कैसे गुजारा होगा मेरे तो सारे ग्राहक छूटते जा रहे हैं मेरे लिए बहुत मुस्किल हो जाएगी कुछ तो सोचना ही पड़ेगा अजी सुनते हो घंशयाम भईया आए है घंशयाम तू अचानक सहर से आ बैठ बड़े दिनों बाद तुझ से मिलना हुआ भई आँ वो धोड़ा गाउं में काम था सोचा अपने दोस्त से भी मिलता चलू और बता कैसी चल लाई है क्या बताओ घंशयाम बहुत परिसानी में हूँ गाए ने दूद देना बहुत कम कर दिया यार इसी वज़े से बहुत परिसान हूँ बस इतनी सी बात है इसमें परिसान होने वाली कोई बात नहीं है आजकल बहुत से ऐसे साधन आ गए है जिन से हम गाए के दूद की मात्रा बढ़ा भी सकते हैं समझे और दूद गाड़ा भी कर सकते हैं भई मैं कुल समझा नहीं अरे गाए का इंजक्षन गाए का इंजक्षन? दूद की मात्रा बढ़ाने के लिए गाय का इंजेक्षन ही इस्तिमाल में लाया जाता है समझे, जिससे दूद को गाड़ा भी करते हैं और दूद की मात्रा भी बढ़ जाती है, पर इसके बारे में किसी को पता चल जाये तो, अरे किसी को क्या पता चलेगा है, रात में चुपचाप इंजेक्षन लगा दो, फिर धेरो मात्रा में गाय दूद देती है धेरो, इसमें कोई परेसानी नहीं है, किसी को कोई नुकसान नहीं होता, मैं तुझे इंजेक्षन दिलवा दूँगा, तू चिंता मत कर, ठीक है, फिर मैं भी इंजेक्षन का इस्तिमाल करके देखता हूँ, अगर दूद की मात्रा जादा हो गई, तो मेरी तरफ से तेरी दावत पक्की है, तुम सही कह रहे हो, घंश्याम भया को मैं अपने हाथों से बने बढ़ियां पक्वान खिलाऊंगी, अगले दिन ही रमे रमेश को पानी नहीं मिलाना पड़ा, अब तो ग्राहक भी रमेश का दूद पसंद करने लगे थे, फिर से रमेश ने अच्छी कमाई करने शुरू कर दी, क्यों भेन जी, अब तो दूद में कोई सिकायत नहीं है न, नहीं नहीं भया, अब तो दूद बहुत ही बढ़िया जिस कारण गाई जादा से जादा दूद देने लगी, पर हर चीज को जरूरत से जादा इस्तिमाल करना भी नुकसान दायक हो जाता है, ये बात वो लालची बैमान दूद वाला नहीं जानता था, एक दिर, जब से लोगों ने रमेश से दूबरा दूद लेना शुरू किय तब से लोग इस पेट खराब की विमारी से जूज रहे हैं, पर डॉक्टर साब दूद पीना तो सेहत के लिए अच्छा होता है, आप ये कैसे कह सकते हो कि दूद पीने से हमारे गाउं के लोग विमार हुए हैं, चौधरी साब मैंने शेहर और गाउं सब जगा बहुत समय बिताया है, मैं जानता हूँ, कुछ दूद वाले लालच में आकर अपनी गाय को इंजेक्शन देते हैं, जो कि हम मनुश्यों के लिए बहुत ही हानिकारक है, मुझे तो ऐसा लगता है कि रमेश ने गाय को इंजेक्शन दिया है, चौधरी साहब, डॉक्टर साहब लगता ह ठीक कह रहे हैं, कुछ समय पहले तक रमेश की गाय ने दूद देना बंद कर दिया था, सुनने में आया था, गाय की दूद की मात्रा कम हो गई है, फिर हम लोगों ने गणेश से दूद लेना शुरू कर दिया चौधरी साहब भगवान जानता है, मैंने हमेशा इमानदारी से दूद बेचा है, छोटा मू बड़ी बात होगी, मैंने रमेश को गाय को इंजेक्शन देते हुए एक रात देख लिया था, पर मैं जानता था कि मेरी बात पर कोई विस्वास नहीं करेगा, गाउं के लोग सारी सच्चाई आज उगलवा कर ही रहेंगे, वरना इस गाउं से उसे धक्के देकर निकाल देंगे, रमेश घबरा जाता है और डर कर सारी सच्चाई चौधरी साहब के सामने बोल देता है, मुझे माफ कर दो चौधरी साहब, मैंने अपने दोस्त के कहने में आकर गाउं को इंजक्सन दी, मुझे नहीं पता था कि गाउं के लोग बिमार पर जाएंगे, मैं तो बस गाउं के दूध की मातरा बढ़ाना चाहता था, मेरी रोजी रोटी और परिवार इसी गाउं में चौधरी साहब, मुझे यहां से मत निकालो जिससे गाउं के लोगों की जान पर बात आ गए, रमेश ने घंश्याम को भी फोन किया, पर घंश्याम ने उसका साथ नहीं दिया, सुधाब, हम से बहुत बड़ी गलती हो गई, हमने बेमानी के रास्ते को चुना, आज हम दोनों बिलकुल अकेले हैं, जब तक हम इमानदारी से अपने काम को कर रहे थे, तो पूरा गाउं हमारे साथ था, आज के बाद मैं कहीं भी रहूं, पर बेमानी से कोई काम नहीं कर अनपूर्णा घर में अकेली रहती है, उसकी उम्र 50 साल है, उसका बेटा सुरेश अमरिका में नौकरी करता है, और वहीं पर एक गोरी मेम से शादी करके बस गया है, लेकिन वो अपनी मा को पैसे नहीं भेशता है, इसलिए अनपूर्णा बहुत गरीब है, उसके पास सरफ पेंकाय है, उसका नाम है माल्ती, अनपूर्णा माल्ती का दूद बेच कर अपना पेट पालता है, सुन माल्ती, तुझे पता है, मेरा बेटा अमेरिका में बहुत बड़ी नौकरी करता है, वो जब लौट कराएगा, तब देखना मेरे लिए कितना कुछ लाएगा, सुरेश अपने विलाइती बहु के साथ आता है, मा, मैं आ गया हूँ, अपने बेटे को देखकर, अनपूर्णा खुशी से पागल हो जाती है, अरे बेटा, तु अचानक से कैसे आ गया, वो बात यह है कि मेरी नौकरी चली गई है, अच्छा, इसलिए मा की याद आ गई, ठीक है बेटा, कोई बात नहीं, कुछ दिन घर पर आराम कर, सुरेश की बीवी का नाम रोजी है, वो कहती है, क्या हम यहां रहेंगे सुरेश, इस छोटे से घर में, किती बद्बू है यहां पर, अहां बहु, वो मेरी गाय है न मालती, उसी के गोबर से थोड़ी दुरगं दे देती है, और खुद घर के बाहर मालती के पास होती है, अगले ही दिन से रोजी हला मचाने लग जाती है, वो सुबह उठकर कहती है, इतनी देर हो गई, फिर भी मुझे मेरी ग्रीन टी नहीं मिली, कहा है मेरी ग्रीन टी? सुरेश अनपूर्णा से कहता है, मा क्या कर रही है आप, मेरी पत्नी विलायती है, उसका ध्यान तो रखना पड़ेगा ना? ठीक है बेटा, मैं अभी बना देती हूँ, लेकिन अनपूर्णा को ग्रीन टी के बारे में कुछ भी नहीं पता है, वो मालती के ताजे ताजे दूद से चाय बना कर रोजी के पास ले जाती है, दूद से बनी चाय देखकर रोजी एक जटके में चाय का कप फिक देती है, अनपूर्णा को बहुत बुरा लगता है, रात को रोजी सुरेश से कहती है, सुनो, मैं ऐसे यहां नहीं रह सकती, अरे रोजी, कुछी दिन की तो बात है, रह लो ना, नहीं, तुमारी मा गवार है, ये घर तो तुमारे नाम पर है न, इसे बेश तो, और चलो किसी की यादे है, तब ही वहाँ गाओं के मुख्या चले आते हैं और कहते हैं, आहां ऐसे घर कैसे बेश तोगे तुम, तुमारी मा कहा रहेगी फिर, वो सब हमें क्या पता, ये घर सुरेश के नाम पर है, हम ये घर बेश कर चले जाएंगे, आप होती कान हो हमारे बीच में बा मालती को लेकर रास्तों पर निकल पड़ती है, वो बहुत उदास है और उसकी आँखों में नमी है, ये क्या हो गया भगवार, अब मैं क्या करूँ, मेरे खुद के बेटे ने मेरे साथ धोगा कर दिया, अनपूर्ना बस दूद बेशती रहती है, और उससे जो थोड़े ब मालती को भगा देता है, और अनपूर्ना को आकर धमकी देता है, देख बुडिया, तेरी गाया अगर मेरे खेत में दोबारा घुसी, तो मैं इसे मार डालूँगा, कोई उपाई ना देखकर मालती एक चाय की दुकान के पास जाती है, वहाँ चाय के पत्तों का धेर पड़ अनपूर्ना चौंक जाती है, अरे ये क्या, मालती दूद में ही चाय दे रही है, गजब हो गया, ये तो चमतकार हो गया, कुछी देर में चारों तरफ ये खबर फैल जाती है, और बहुत सारे लोग गाय से निकलने वाली चाय पीने के लिए लाइन में खड़े हो जाते है अनपूर्ना एक कप चाय दस रुपे में बेशती है, सब कुछ देखकर मालती के चेहरे पर भी मुस्कान आ जाती है, चारों तरफ हरबड़ी मज जाती है वा, ये चाय तो कितनी स्वादिष्ट है, मुझे एक और कब दो, मुझे भी दो, इस बोतल में भी दो, मुझे घर ले जाना है अनपूर्ना पूरा दिन चाय बेशती है, इस तरह एक दिन में वो हजारों रुपे कमा लेती है ये भगवान, आपका लाक लाक सुकर है, आपकी वज़ा से ये चमतकार हो पाया है मालती भी अपनी भाशा में भगवान को धन्यवाद देती है कुछ महीने ऐसे ही चाय बेश कर अनपूर्ना बहुत अमीर हो जाती है और वो रहने के लिए शेहर में एक घर खरीद लेती है चाय बेशने के लिए एक दुकान भी खरीद लेती है और घर के बाहर एक खुली जमीन भी खरीद लेती है ताकि मालती आराम से टहलते हुए घास खा सके ऐसे ही खुशी खुशी दिन बीटने लगते हैं लेकिन उस तरफ सुरेश को कोई नौकरी नहीं मिल पाती है। अब क्या होगा रोजी, मुझे नौकरी नहीं मिल रही है। और घर बेचकर जो पैसे मिले थे वो भी खत्म होने को है। अब हम इस होटल में भी नहीं रह सकते। ये सुनकर रोजी गुस्सा हो जाती है और कहती है। अब मैं क्या करूँ? मा के पास लोड़ जाओ? नहीं नहीं, मैं मा को अपना चेहरा कैसे दिखाओ? सुरेश पागलों की तरह रास्तों में घुमता रहता है और भीक मांग कर अपना पेट पालता रहता है। एक दिन घुमते घुमते उसे चाय देने वाली गाय के बारे में पता चलता है। लेकिन उसके पास पैसे नहीं है। वो लाइन में खड़ा हो जाता है और अपनी बारी आने पर कहता है। क्या आप मुझे एक कप चाय दे सकती हैं। मुझे बहुत तेज भूक लगी है लेकिन मेरे पास पैसे नहीं है। सुरेश को देखकर अनपूर्णा तुरंद पैचान लेती है। अरे बेटा तू। मा आप। अनपूर्णा सुरेश को गले लगा लेती है और रो पड़ती है। सुरेश भी रो पड़ता है। वो अपनी मा को सब कुछ बताता है। सब कुछ सुनकर अनपूर्णा कहती है। कोई बात नहीं बेटा। सब ठीक हो जाएगा। सब कुछ ठीक हो जाएगा, मैं हूँ ना? मा, मैंने आपके साथ बहुत बुरा किया, क्या आप मुझसे गुस्सा नहीं हो? एक मा कभी अपने बेटे पर गुस्सा रह सकती है क्या? आज़ा बेटा, ये सब कुछ ते रही तो है, हमेशा याद रखना बेटा, मा तो मा ही होती है, मा जैसा प्यार इस दुन्या में कोई नहीं कर सकता सुरेश रोते हुए फिर से अपनी मा को गले लगा लेता है, इसके बाद से सुरेश और अनपूर ना मिलकर चाय बेशने लगते है मा बेटा मिलकर बहुत खुश रहते हैं सुरेश को मा की मम्ता और प्यार की कीमत पता चल जाती है और मालती खुशी-खुशी चाय दे कर इस परिवार का हिस्सा बनी रहती है उर्मिला माधुपुर गाउं में रहती थी उसके पास पारो नाम की एक पालतु गाए थी पारो उर्मिला के साथ पिछले कई सालों से है पती के देहांत के बाद इसी गाए के सहरे उर्मिला ने अपने परिवार को चलाया उसकी गाए का दूद पुरे गाउं में मशूर था गाउं के सभी लोग उर्मिला से ही दूद लेते थे उर्मिला का बेटा शेहर में पढ़ता था वहीं उसे पूनम नाम की एक लड़की से प्यार हो गया और उसने अपने मा को बिना बताए पूनम से मंदिल में शादी कर ली आज वो गाउं वापिस आने वाला था उर्मिला बेहन दो किलो कर देना दूद देर किलो मुझे भी देना क्या बात है उर्मिला बेहन आज तो तुम बड़ी खुश दिखाई दे रही हो बात ही खुशिकी है सरोज बेहन आज मेरा बेटा गाउं वापिस आ रहा है बस जल्दी जल्दी काम निप्टा कर उसी खेलिए बढ़ियां-बढ़ियां पकवान बनाऊंगी पता नहीं शेहर में उसे क्या खाने को मिलता होगा और क्या नहीं अच्छा तो ये बात है चलो बहुत बढ़ियां हुआ कबसे बेटे के बिना अकेले रहते रहते तुम उदास हो गई हो अब वो आ जाएगा तो तुम्हारे साथ काम में भी मदद करतेगा हाँ वो तो है अरे आ रही हूँ पारो तू क्यों आवाज लगा रही है मैं जानती हूँ तू भी सूरज का नाम सुनकर बहुत खुश हो रही है रुक मैं अभी तुझे चारा डालती हूँ फिर तो सूरज ही तुझे खिलाएगा उर्मिला की गाए पारो अपनी आवाज में उससे बाते कर रही थी मानो वो भी सूरज के आने की खुशी मना रही हो शाम के समय सूरज आ जाता है पर अपने बेटे के साथ बहु को देखकर उर्मिला को बहुत बुरा लगता है मा तुम नाराज मत हो सब कुछ बहुत जल्दबाजी में हुआ पुनम के पिताजी की तबियद ठीक नहीं थी और वो चाहते थे कि हम ये शादी जल्दी से जल्दी कर ले इसलिए मैं आपको बता ही नहीं पाया पर अब मैं आपके साथ ही रहूँगा आप चिंता मत करो और मा पुनम बहुत अच्छे सुभाव की पढ़ी लिखी लड़की है आप एक दूसरे को आसानी से समझ जाओगे ठीक है देखती हूँ वो मुझे कितना समझती है गाओं के रहन सहन और शेहर के रहन सहन में बहुत फर्क है बेटा और मिला की तरह पुनम घर के काम काच नहीं कर पाती थी उसे तो घर का कोई भी काम करना नहीं यादा थी सूरज तुमने मुझे कहां लाकर पटक दिया है मुझसे ये घर के काम नहीं होते हमें शेहर वापिस चलना चाहिए उस गाए का गोबर साफ करो उसे चारा डालो उसे नहलाओ घर के लीपा पोती करो ये सब करके तो बद्बु के मारे मेरा बुरा हाल हो रहा है उपर से तुम्हारी मा को मा जी मा जी का नाटक करते हुए लेसुन प्यास ही काटती रह जाओग कैसी बात है कर रही हो पुनम यहाँ पर सारा कामकाज बना हुआ है मैं तो यहाँ पर बढ़िया सी देरी खोलने की सोच रहा हूँ दूद, घी, पनीर, दही और कुछ खास मिठाईयों की बहुत ही बढ़िया देरी खुल जाएगी हमारी अच्छी खासी कमाई हो जाएगी शहर में घर का किराया खर्चा पानी कितना ज्यादा है वहाँ पर मुझे काम सेट करने में ही सालों गुजर जाएंगे और जहाँ पर मेरा अपना खुद का घर का काम है हम शहर में क्या करेंगे तुम्हें पता भी है हमारी गाय का दूद पूरे गाउं में मश्यूर है सूचो हम कितना कमा लेंगे और फिर हमारे यहां रहने से मा को भी सहारा रहेगा वो बेचारी अकेले काम नहीं समाल पाती है अच्छा, तुम काम करो, मैं थोड़ी दिर बाजार होकर आता हूँ कहतो सूरज ठीकी रहे है शहर में काम करने के लिए पैसो की भी जरूरत होगी यहां पर तो अपना मकान अपना काम है और फिर हमें तो पैसे कमाने से मतलब है कुछ सालों में अच्छे पैसे कमा लिए तो बाद में शहर जाकर बस जाएंगे पर मुझे किसी भी तरह से सासु मा से अलग होना है ताकि उस गाई पर मेरा कबसा हो जाए पता नहीं माजी तो बहुत चालाक है कितने पैसे अपने अंदर करके बैठी होंगी पुनम को पता था कि सूरज गाउं में ही काम बढ़ाने वाला है इसलिए वो अलग होने के रास्ते ढूडने लगी सूरज सुबह से काम करकर के मैं ठक गई हूँ मेरे आने के बाद माजी ने घर के सारे काम मेरे ही जिमें डाल दिये हैं गाई को नहलाना, धुलाना, गोबर साफ करना, चारा डालना सारी देख भाल तो मैं करती हूँ और दूद बेशने के टाइम पर माजी गल्ला लेकर तकहत पर खुद बैठ जाती है ऐसे थोड़ी होता है, मैं अब और बरदाश नहीं कर सकती जब मैं इतना काम कर रही हूँ तो फिर मैं अलग ही रहूंगी मुझे माजी के साथ नहीं रहना और हाँ, उस गाए पर मेरा हग है मुझे तो बस बटवारा चाहिए, गाए का बटवारा पूनम इतनी जोर-जोर से चिला कर ये बात कह रही थी कि उसकी बात उर्मिला के साथ-साथ पडोसियों ने भी सुन ली और सब वहाँ आ गए बहू, बटवारा, वो भी मेरी पारो का मेरे जीते जी ऐसा कभी नहीं होगा और तुम जानती ही क्या हो पारो के बारे में उसे मैंने बहुत प्यार से पाला है उसकी देखभाल की है तुम मेरी पारो को एक दिन भी रख कर तो दिखाओ वो तुम्हारे साथ एक दिन भी नहीं रहेगी हाँ हाँ, इस गाय की देखभाल मैं कर लूँगी आप उसकी चिंता मत करो पर एक शर्त है आप बीच में दखलंदाजी नहीं करोगी मैं जैसी मर्जी गाय की देखभाल करू आप उससे दूर रहोगी सूरज, अगर आज बटवारा नहीं हुआ तो मैं तुम्हें छोड़ कर शेहर चली जाऊंगी मा, अगर पुनम चाहती है तो आप उसे गाय दे क्यों नहीं देती सूरज बेटा, एक मा कभी नहीं चाहती कि उसके बच्चों का घर खराब हो अगर बभू की यही इच्छा है तो आज से मैं अपनी पारो बभू के हवाले करती हूँ उर्मिला बेहन, कितने सालों से हम देख रहे हैं पारो को तुमने बहुत लाड़ प्यार से पाला है कहीं ऐसा नहो, बटवारे के चक्कर में एक निदोश जानवर परेसान हो जाए सब गाउं वाले भी क्या समझाते पूनम तो बटवारे के जित पर अड़ गई थी और ऐसा ही हुआ गाई अब पूरी तरह से पूनम के हवाले थी सूरज गाउं में डेरी खोलने की विवस्था के काम से शेहर चला जाता है पूनम तो आलसी थी उसने गाई के प्रती लापरवाही दिखाना शुरू कर दिया वो सुबह उटकर ना तो गाई का गोबर साफ करती थी ना उसे नहलाती धुलाती थी और ना ही उसे समय पर चारा देती थी इसी कारण गाई के आसपास बग्वू फैलने लगी और मक्या मच्छर खीडे मकॉडे आने लगी गाई को समय पर चारा नहीं मिलता था वो कमजोर हो गई पूनम सारा दिन सोती रहती और खाती पीती रहती गाई ने दूद देना भी बंद कर दिया एक दिन गाई बेहोशो कर जमीन पर गिर गई ये देखकर पूनम घबरा गई सूरज उसी समय शेहर से आया और वो भी घबरा गया उसने उर्मिला को आवाज लगाई उर्मिला दोड़ती हुई अपनी पारो के पास आई और बिलख बिलख कर रोने लगती है पारो पारो उट देख देख मैं तुझे आवाज लगा रही हूँ पारो की देख भाल की जिम्मेदारी तुमने ली थी ना फिर उसका ये हाल कैसे हो गया मुझे माफ कर दो सूरज गलती मेरी ही है मेरे कारण पारो आज इस हालत में है मैं सच मुझ माजी की तरह पारो की देख भाल नहीं कर सकी माजी मुझे माफ कर दीजे उर्मिला दोड़ कर चारे के पास जाती है और चारे को उठा कर पारो के आगे रखती है पारो को उर्मिला के सफर्ष का एहसास होता है वो थोड़ा सा हिलती है ये देख कर सब खुश हो जाते हैं उर्मिला अपने हाथों से पारो को चारा खिलाती है पारो खुशी-खुशी धेर सारा चारा खा लेती है मानो वो कब से उर्मिला के हाथों से ही चारा खाना चा रहे थी पूनम को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और वो उर्मिला से मापी मांगती है कुछ दिनों में पारो फिर से ठीक हो जाती है अब सूरज ने भी गाउं में एक बड़ी डेरी खोल ले थी धीरे-धीरे सब कुछ ठीक हो जाता है और दोनों सास पहु मिलकर पारो की देख धाल करने लगती है पारो भी अब बहुत खुश थी